दोस्तों, अगर आप लोग भी YouTube पर short channel क्रिएट करके शॉर्ट वीडियो अपलोड करके उससे आप लोग पैसा कमाना चाहते हो तो आज का ये वीडियो आप लोग शुरू से लेकर लास्ट तक पूरा ज़रूर देखिएगा। इस वीडियो में मैं आप लोगों को बहुत ही अच्छे तरीके से और सारी चीज़ें डिटेल में बताऊंगा कि आप लोग YouTube short channel कैसे क्रिएट कर सकते हो। दोस्तों, वैसे तो आप लोगों को पता ही होगा कि पहले जो यूट्यूब पर लॉन्ग वीडियो अपलोड किया करते थे उनको पहले यूट्यूब पैसा दिया करता था, लेकिन अभी ऐसा है कि जो लोग शॉर्ट वीडियो क्रिएट करके अपने चैनल पर अपलोड करते हैं, मतलब शॉर्ट वीडियो बनाकर अपने चैनल पर जो लोग अपलोड करते हैं उनको भी अब यूट्यूब पैसा देता है। तो अगर आप लोग यूट्यूब शॉर्ट वीडियो बनाकर उससे पैसा कमाना चाहते हो तो बेशक बनाइए। आपके पास कोई भी टैलेंट हो, पंद्रह सेकेंड, तीस सेकेंड, साठ सेकेंड का वीडियो बनाकर आप लोग अपलोड कीजिए। टैलेंट चाहे कोई भी हो, किसी भी टाइप का आप वीडियो बनाना चाहते हो, चाहे कोई स्टडी का हो, चाहे कोई कॉमेडी वीडियो हो, कोई डायलॉग्स हो, या फिर मूवी के बारे में हो, या गेमिंग का हो, या फिर एजुकेशनल हो, मोटिवेशनल हो, कुछ भी किसी भी टाइप का वीडियो बनाइए, चाहे डांसिंग का बनाइए, कुछ भी बनाइए, आप लोग बनाकर उससे अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। और आप लोगों को एक चीज़ और बताना चाहता हूँ कि जो लॉन्ग वीडियो होती हैं, अगर आप लोग कोई लॉन्ग वीडियो बनाओगे ना तो उस पर इतना ज़्यादा व्यूज़ नहीं आएगा जितना शॉर्ट वीडियो पे आएगा। शॉर्ट वीडियो पे जो व्यूज़ आता है वो भर भर के आता है। आप किसी भी टाइप का शॉर्ट वीडियो डालेंगे, चाहे आप देखिए दस वीडियो शॉर्ट, दस वीडियो शॉर्ट की डालेंगे ना तो उसमें से पाँच छः, चार पाँच वीडियो आपकी ज़रूर से वायरल हो जाएगी और उस पर अच्छा खासा व्यूज़ भी आएगा। तो आप लोग ज़रूर से बनाइए शॉर्ट वीडियो, और short channel क्रिएट करना चाहते हो यूट्यूब पर तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर ज़रूर से सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो चलिए अब ज़्यादा देर ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों, सबसे पहले आपको यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। जब आप लोग यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन करोगे तो यहाँ पे राइट साइड में ऊपर की तरफ एक लोगो दिखाई देगा। उस लोगो में आप लोगों के नेम का जो फर्स्ट लेटर होता है वो आप लोगों को लोगो में यहाँ पे दिखाई देगा। यहाँ पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है और आपकी जीमेल आईडी यहाँ पे दिखाई देने लगेगी। अब देखिए सिंपली आपको करना क्या है, यहाँ पे नीचे your channel का एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको ज़्यादा तामझाम नहीं करना है, लेकिन आगे का जो प्रोसेस है उसको आप लोग थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा। अगर आप लोग उसको ठीक से नहीं करोगे तो आपका चैनल अच्छे तरीके से क्रिएट नहीं होगा, आगे चलकर आपको कई सारी प्रॉब्लम आने लगेगी। तो यहाँ पर सिंपली आपको करना क्या है, यहाँ पे पिक्चर का ऑप्शन आ रहा है तो यहाँ पे आप लोग अपने चैनल का लोगो सेलेक्ट कर लीजिएगा, जो भी आपको लोगो ऐड करना है। फिलहाल मैं यहाँ पे क्लिक करके अपने गैलरी में से एक लोगो सेलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे कि मैं अपना ही एक फ़ोटो यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ और इसको सेव कर लेता हूँ। तो यहाँ पे चलिए मैंने इसको सेव कर लिया यहाँ पे लगा के। अब यहाँ पे आप लोगों को अपने चैनल का नाम रखना है, जो भी आप लोग अपने चैनल का नाम रखना चाहते हो यहाँ पे पेंसिल का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे कि यहाँ पे मैं Raj Pasi और यहाँ पे लिख देता हूँ शॉर्ट, यहाँ पे मैंने राज Raj Pasi शॉर्ट करके लिख दिया है। अब इसको सेव कर देता हूँ। ये हो गया मेरे चैनल का नाम। अब यहाँ पे हैंडल का भी ऑप्शन आ रहा है, आप लोग हैंडल भी मतलब बना सकते हो। जैसा कि मैंने यहाँ पे Raj Pasi शॉर्ट लिखा तो यहाँ पे मतलब पहले ही यहाँ पे आ गया है Raj Pasi शॉर्ट। तो यहाँ पे मुझे हैंडल क्रिएट करने का मतलब मतलब ज़रूरत ही नहीं पड़ी। तो अब आप लोगों को देखिए यहाँ पे ज़्यादा कुछ तामझाम नहीं करना है, बस आपको सिंपली यहाँ पे क्रिएट चैनल का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है इस बटन पे। इस पे जैसे ही आप क्लिक करोगे आपका चैनल जो है क्रिएट हो जाएगा। लेकिन रुको, अभी रुको, अभी थोड़ा सा आप लोग ध्यान से देखिए इसको। अब जो आगे का मेन जो प्रोसेस है, जो मेन आपको काम करना है, वो आप लोग थोड़ा सा ध्यान से देखिए। चैनल क्रिएट हो गया लेकिन चैनल अभी दिखाई नहीं दे रहा है आपको। देखिए बस यहाँ पे रिफ्रेश करना है। अगर आपका चैनल यहाँ पे आ जाता है तो आपको मतलब वेट कर लेना है, मतलब कि जब आप वेट करेंगे, रिफ्रेश करेंगे पेज को, तो आपका चैनल यहाँ पे आ जाएगा। अगर नहीं आता है तो थोड़ा सा वेट करेंगे, आपका चैनल यहाँ पे दिखाई देने लगेगा। लेकिन अभी पूरी तरीके से ये चैनल क्रिएट नहीं हुआ है। अब अब देखिए दोस्तों, अब आगे आपको क्या करना है। जैसे कि अगर आप लोग इसमें कुछ और भी मतलब चेंजेस करना चाहते हो अपने चैनल के नेम में या फिर डिस्क्रिप्शन वगैरह में, तो यहाँ पे पेन वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप लोग जो है ये सारी चीज़ें कर सकते हो। यहाँ पे बैनर भी आप लोग ऐड कर सकते हो, जैसा कि आप लोग देख रहे हो। अब दोस्तों जैसा कि आप लोग यहाँ पे लोगो देख रहे हो और यहाँ पे पीछे आप लोग देख रहे हो कि ये जो बैकग्राउंड है ये बिल्कुल खाली खाली है, लेकिन यहाँ पे कैमरे का ऑप्शन दे रहा है, तो यहाँ पे कैमरे वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप लोग अपने चैनल का बैनर भी लगा सकते हो। तो बैनर लगाने के लिए कैमरे पे आपको सिंपली क्लिक करना है और यहाँ पे फ़ोटो भी ले सकते हो या फिर आप लोग अपनी गैलरी में से कोई भी फ़ोटो ऐड कर सकते हो। तो फिलहाल के लिए मैं इसको ऐसे ही रहने देता हूँ। और यहाँ पे देखिए आपके चैनल का नेम हो गया, हैंडल हो गया और आपके चैनल का कस्टम यूआरएल मतलब कि आपके चैनल का लिंक हो गया और यहाँ पे डिस्क्रिप्शन हो गया। डिस्क्रिप्शन में आप लोग अपने चैनल के बारे में जो भी डिटेल लिखना चाहते हो वो सारी चीज़ें लिख सकते हो। अपने Instagram का लिंक वगैरह देना चाहते हो तो भी दे सकते हो ये सारी चीज़ें। यहाँ पे पेंसिल वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप लोग लिख सकते हो बड़े आराम से। बाकी यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, चैनल आपका क्रिएट हो चुका है, बस आपको यहाँ पे वीडियो वगैरह अपलोड करनी है। लेकिन उससे पहले आपको देखिए सिंपली करना क्या है, आपको जाना है क्रोम ब्राउज़र में। क्रोम ब्राउज़र आप लोगों को ओपन कर लेना है। अब जो काम आप लोगों को करना है ये आप लोगों को ध्यान से देखना है और ये सारे काम जो है अच्छे तरीके से अपने चैनल पर करना है आपको। अब यहाँ पे सिंपली आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन करके आप लोगों को गूगल का एक होम पेज ओपन कर लेना है और यहाँ पे सर्च बार में आप लोगों को youtube dot com search कर देना है, ठीक है ना। youtube dot com नहीं सर्च करना है, आपको सर्च करना है studio dot youtube dot com, ठीक है ना। मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ studio dot youtube dot com. तो यहाँ पे स्पेस नहीं रहेगा, यहाँ पे मैंने जैसे ही डाला तो यहाँ पे स्पेस आ गया, आपको स्पेस नहीं डालना है। Studio dot YouTube dot com इस तरीके से आप लोग सर्च करेंगे तो इस तरीके से आ जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे ऊपर में थ्री डॉट के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे डेस्कटॉप साइट मोड को एनेबल कर देना है इस तरीके से। जैसे ही आप लोग यहाँ पे एनेबल करेंगे, आपने जो चैनल बनाया था वो आप लोगों के क्रोम ब्राउज़र में कुछ इस तरीके से उसका इंटरफेस आप लोगों को देखने को मिल जाएगा, आपके चैनल का डैशबोर्ड। और आपको अब यहाँ पे देखिए क्या करना है, यहाँ पे लेफ़्ट साइड में देखिए नीचे की तरफ आपको एक छोटा सा सेटिंग का बटन दिखेगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है एक बार। जैसे ही आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे आपको देखिए यहाँ पे कई सारी सेटिंग्स मिल जाती हैं। अब यहाँ पे कौन-कौन सी सेटिंग करनी है इसको आप थोड़ा सा ध्यान से देखिए। यहाँ पे देखिए जर्नल का ऑप्शन आ रहा है तो इसको आप लोग छोड़ दीजिएगा ऐसे ही। उसके बाद यहाँ पे चैनल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है आपको। चैनल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो साइड में आप लोगों को तीन ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पे बेसिक इन्फॉर्मेशन में आप लोगों को सबसे पहले अपनी कंट्री सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे आप लोगों की कंट्री जो भी हो आप लोग सेलेक्ट कर लीजिएगा। मेरी कंट्री इंडिया है तो मैं इंडिया सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे देखिए कीवर्ड का ऑप्शन आता है। तो कीवर्ड देखिए, कीवर्ड एक टैग की तरह होता है, आपके चैनल को सर्च लिस्ट में लाने के लिए होता है कि आपके चैनल को कोई भी सर्च करे तो आपके चैनल को सर्च में आना चाहिए। जैसे कि मान लीजिए आपने अपने चैनल का नाम अपने किसी दोस्त को बताया या फिर किसी को आपके चैनल का नाम पता है, तो वो यूट्यूब पर जब सर्च करेगा तो आपका चैनल सर्च में आना चाहिए टॉप पर। तो आप लोग कुछ ऐसे कीवर्ड वगैरह डाल सकते हो जैसे कि Raj Pasi, तो मैं यहाँ पे कॉमा डाल देता हूँ, फिर यहाँ पे डाल देता हूँ Raj Pasi, यहाँ पे शॉर्ट डाल देता हूँ, ठीक है ना। तो इस तरीके से कर करके मैं यहाँ पे काफ़ी सारे कीवर्ड डाल दूंगा और जिस टाइप का मैं वीडियो बनाऊंगा वो भी मैं यहाँ पे टैग वगैरह डाल दूंगा। डालने के बाद दोस्तों आपको देखिए यहाँ पे सेव का एक बटन आएगा। यहाँ पे अभी आपको सेव नहीं करना है, अभी सारे काम ये वाले करने के बाद ही सेव करना है। ये आपने कीवर्ड डाल ली है, उसके बाद आपको चले जाना है एडवांस सेटिंग में। एडवांस सेटिंग में जाने के बाद अब यहाँ, यहाँ पे आपको पूछा जाएगा आपकी ऑडियंस किस टाइप की है, आपकी ऑडियंस मतलब बच्चों से रिलेटेड है या फिर बच्चों से रिलेटेड नहीं है। यानी कि आप क्या, आप जो कंटेंट बनाएंगे, आप जो वीडियो बनाएंगे वो सिर्फ बच्चे ही देख सकते हैं या फिर बच्चे मतलब बड़े लोग भी देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है yes this channel as made for kids और यहाँ पे लिखा हुआ है this channel is not made for kids. तो आपको यहाँ पे सेकंड वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। सेकंड वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लोगे तो ये ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि आप जो भी वीडियो बनाओगे तो वो मतलब सभी लोग देख सकते हैं, बच्चे भी देख सकते हैं, बड़े लोग भी देख सकते हैं। लेकिन अगर आप लोग फर्स्ट वाला ऑप्शन सेलेक्ट करोगे तो सिर्फ बच्चे ही देख सकते हैं उसको। और यहाँ पे आपको थोड़ा सा नीचे जाना है और यहाँ पे बाकी ऐसा कुछ नहीं करना है। यहाँ पे आपको एक ही से, मतलब ये सेटिंग करनी है, ये एक ही ऑप्शन सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे फीचर एलिजिबिलिटी वाले ऑप्शन में जाना है, यहाँ पे तीसरे वाले ऑप्शन पे यहाँ पे आपको क्लिक करना है। पहला ऑप्शन पहले से ही अनेबल्ड होता है, ये वाला जैसा कि आप देख रहे हो स्टैंडर्ड फीचर्स का, तो ये पहले से ही अनेबल है। और यहाँ पे सेकंड वाला जो ऑप्शन है यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे वेरीफाई फ़ोन नंबर का ऑप्शन आप लोगों को दिखाई दे रहा है। तो, तो सिंपली आपको करना क्या है, यहाँ पे वेरीफाई फ़ोन नंबर वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है, मतलब इस बटन पे। जैसे ही आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे तो एक नया पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे आप लोगों को अपना नंबर डालना है। अब नंबर देखिए किस तरीके से डालना है। नंबर आप डालेंगे तो आपको एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे फिल करना है। फिल करने के बाद सबमिट करना है। उसके बाद आपका चैनल जो है वेरीफाइड हो जाएगा। तो आप लोग इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दो ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे होंगे, एक मतलब टेक्स्ट मैसेज का और एक कॉल का।
तो आप यहाँ पे फर्स्ट वाले ऑप्शन को ही सिलेक्ट कीजिएगा और यहाँ पे इंडिया सिलेक्ट है तो इंडिया में जीरो कोड लगता है और प्लस इक्यानवे भी लगता है। तो मैं यहाँ पे जीरो डाल के अपना नंबर डाल देता हूँ। चलिए मैं अपना नंबर डाल देता हूँ यहाँ पे। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने अपना मोबाइल नंबर डाल दिया है और यहाँ पे गेट कोड का एक बटन आ रहा है, तो सिंपली मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही मैंने यहाँ पे क्लिक किया, अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा वेट करूँगा कोड का, कोड आने का वेट करूँगा। कोड जैसे ही आ जाता है मैं वो कोड यहाँ पे फिल कर दूँगा। देखिए ये कोड आ चुका है, ओटीपी आ चुका है, तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ और इसको डालने के बाद मैं यहाँ पे डन कर दूँगा, यहाँ पे मतलब कि सबमिट कर दूँगा। चलिए मैं इसको सबमिट कर देता हूँ। इसको मैंने यहाँ पे सबमिट कर दिया और इस ओटीपी को हटा देते हैं। जैसा कि आप देख रहे हो यहाँ पे phone number, phone number verified दिखा रहा है। अब आपको देखिए सिंपली ज़्यादा कुछ नहीं करना है। अब यहाँ पे देखिए एक नया पेज ओपन हुआ था ना, आपको ये पेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है यहाँ पे और बैक इसी वाले पेज पे आ जाना है। जैसे ही आप यहाँ पे आएंगे ना तो ये ऑटोमेटिकली रिफ्रेश होके देखिए ये सेकंड वाला जो ऑप्शन जो आपको एनेबल्ड नहीं दिखा रहा था, अभी देखिए सेकंड वाला ऑप्शन भी एनेबल दिखा रहा है। और तीसरे ऑप्शन को आप लोग छोड़ भी सकते हो, ये ऑटोमेटिकली एनेबल हो जाता है, या फिर इसको एनेबल करना चाहते हो तो मैं इस पर अलग से एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा कि इसको आप लोग कैसे एनेबल कर सकते हो। ये सारे काम करने के बाद आपको यहाँ पर सेव कर लेना है। इतना सेव करने के बाद और भी कई सारी सेटिंग है जो मैं आपको बता रहा हूँ अभी, आप लोग देखते जाइए वीडियो को। मैंने उसको सेव कर दिया ताकि वो कट ना जाए वहाँ से। तो आपको फिर से यही सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे एक बार क्लिक करेंगे सेटिंग वाले ऑप्शन पे और उसके बाद देखिए हम गए थे चैनल वाले ऑप्शन में, अब जाना है आपको अपलोड एंड डिफ़ॉल्ट वाले ऑप्शन पे। अपलोड एंड डिफ़ॉल्ट वाले ऑप्शन पे जाओगे तो यहाँ पे आप, आप लोग अपना ऑलरेडी पहले से ही कोई भी टाइटल डालोगे, डिस्क्रिप्शन में कुछ भी डालोगे तो आप डाल सकते हो। और मतलब ये सारी चीज़ें अगर डालते डाल के पहले से ही यहाँ पे फिल करके रखोगे ना तो जो भी वीडियो आप लोग अपलोड करोगे तो उसमें बार-बार आपको फिल नहीं करना पड़ेगा। जैसे कि वीडियो का अबाउट सेक्शन, डिस्क्रिप्शन, Instagram वगैरह का लिंक और फेसबुक का लिंक, ये सभी चीज़ें आप पहले से ही इसमें डाल के सेव कर दोगे ना तो आपको अपने जब भी वीडियो अपलोड करोगे तो आपको बार-बार ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो फिलहाल अगर आप इसको ऐड करना चाहें, डालना चाहें तो डाल सकते हैं, लेकिन हम चलते हैं यहाँ पे एडवांस सेटिंग में। यहाँ पे सेकंड वाले ऑप्शन में एडवांस सेटिंग में जैसे ही आप लोग जाएंगे तो यहाँ पे आपको देखिए एक काम जरूर से करना है, वो है आपकी कैटेगरी। यहाँ पे लिखा हुआ है कैटेगरी, ध्यान से देखिएगा। तो कैटेगरी वाले ऑप्शन पे मतलब सेलेक्ट करके आप लोगों को अपने चैनल की कैटेगरी को सिलेक्ट कर लेना है। जैसा कि मैंने बताया कि आप लोग कॉमेडी वीडियो बनाओगे, एजुकेशनल या एंटरटेनमेंट का या गेमिंग का या म्यूज़िक का, किसी भी टाइप का वीडियो बनाना चाहते हो, how to style किसी भी टाइप का, या फिर न्यूज़ का वीडियो। तो चलिए मैं यहाँ पे मतलब एजुकेशन का रख लेता हूँ, एजुकेशन पे सिलेक्ट कर देता हूँ। ये चीज़ सेलेक्ट करने के बाद अब यहाँ पे मैं सेव कर दूँगा इसको। यहाँ पे सेव वाले बटन पे मैं क्लिक करके इसको सेव कर लेता हूँ। इसको मैंने सेव कर लिया। अब ये सारी सेटिंग हो गई। अब हम, अब जो बचा मेन काम, अब मेन काम क्या है उसको आप थोड़ा सा ध्यान से देखिए। अब आपको अपने चैनल को कस्टमाइज़ करना है। तो कस्टमाइज़ किस तरीके से करेंगे, जैसा कि आप देख रहे हो कि आपका डैशबोर्ड पूरी तरीके से खाली है, आपने कोई भी वीडियो नहीं अपलोड किया है।
अगर आप बाकी का काम करना चाहते हो तो इसको भी आप लोग देख लीजिए, समझ लीजिए, भले ही आप लोग बाद में करिएगा, वीडियो अपलोड करते रहिएगा, लेकिन इसको भी आप लोग देख लीजिए। यहाँ पे देखिए आपको यहाँ डॉलर का एक बटन दिखाई दे रहा होगा, आपको दिखा देता हूँ थोड़ा सा जूम करके। यहाँ पे एक डॉलर का ऑप्शन दिखाई दे रहा है और यहाँ पे नीचे कस्टमाइजेशन का एक बटन दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आपका लेआउट का ऑप्शन खुल जाएगा। यहाँ पे मतलब आपका, आपके चैनल की ब्रांडिंग, आप अपने चैनल को किस तरीके से कस्टमाइज़ करोगे, वो सारी चीज़ें यहाँ पे खुल जाएंगी। तो सबसे पहले लेआउट का ऑप्शन आता है, इसको आप जैसा रखना चाहते हो रख सकते हो। उसके बाद यहाँ पे ब्रांडिंग का ऑप्शन आता है, तो ब्रांडिंग में मैंने लोगो लगा दिया है, बैनर नहीं लगाया, जैसा कि आप देख रहे हो। कोई आपके चैनल को पीसी में देखेगा तो इस तरीके से दिखाई देगा, लैपटॉप में देखेगा तो इस तरीके से, mobile में देखेगा तो कुछ इस तरीके से बैनर दिखाई देगा, लोगो भी दिखाई देगा। और यहाँ पे वीडियो वाटरमार्क का भी ऑप्शन आ रहा है। ये सारी चीज़ें आप लगा सकते हो। और उसके बाद यहाँ पे बेसिक इन्फॉर्मेशन में देखिए, यहाँ पे चैनल का नाम हो गया, डिस्क्रिप्शन हो गया और लैंग्वेज वगैरह हो गई, और आप लोग अपने सोशल मीडिया के लिंक वगैरह ऐड कर सकते हो, ये सारी चीज़ें कर सकते हो। तो इस पर भी मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, लेकिन जो आपको समझने वाली बात है वो मैं आपको समझा देता हूँ। अब देखिए, जैसे कि मैंने कस्टमाइजेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक किया था, उसके ठीक ऊपर डॉलर का ऑप्शन है, तो यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो अब आप लोगों को देखिए समझना क्या है। आप देखिए यहाँ पे 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे का वॉच टाइम और 10 मिलियन व्यूज़। अब अगर आपने short channel क्रिएट किया है, सेम आप लोग शॉर्ट चैनल भी इसी तरीके से क्रिएट कर सकते हो। अगर आपका कोई लॉन्ग चैनल है, लॉन्ग लॉन्ग वीडियो के लिए क्रिएट करना चाहते हो तो भी आप लोग सेम इसी तरीके से ही कर सकते हो। इसमें कुछ ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस आपको जो क्राइटेरिया फिल करना है मोनेटाइजेशन को अनेबल करवाने के लिए, वही सिर्फ यहाँ पे बदला हुआ है। जैसे कि 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे का वॉच टाइम आपको 365 दिनों में करना होगा लॉन्ग वीडियो के लिए। अगर आप लोग शॉर्ट वीडियो अपलोड कर रहे हो तो आपको 90 दिनों में 10 मिलियन व्यूज़ आप लोगों को अपने चैनल पर लाने होंगे और साथ ही में उसके 1000 सब्सक्राइबर भी। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को करने होंगे। और उसके बाद यहाँ पे टू स्टेप वेरिफिकेशन भी आपको अनेबल करना होगा। तो ये सारी चीज़ें अगर आप लोग कंप्लीट कर देते हो, इनमें से आप लोगों को दो ही चीज़ें कंप्लीट करनी है, 1000 सब्सक्राइबर और 10 मिलियन व्यूज़ शॉर्ट वीडियो के लिए बता रहा हूँ। अगर आप लोग ये दो चीज़ें कंप्लीट कर लेते हो 90 दिनों में तो आपका चैनल मोनेटाइज कर दिया जाएगा और आप लोग अपनी वीडियो से पैसा कमाना स्टार्ट कर दोगे। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। बाकी जो भी चीज़ें रहेंगी आप लोग comment कर देना इस वीडियो के नीचे, मैं आप लोगों को उस पर एक सेपरेट वीडियो बनाकर आप लोगों को बता दूंगा अच्छे तरीके से। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना।